Hello friends, welcome back to my channel magical cooking with Poonam में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की अपनी इस वीडियो में हम एक बहुत ही बेसिक सी लेकिन बहुत काम की चीज़ बनाएंगे, bread crumbs. जी हाँ, bread crumbs बनाने वाले हैं आज हम। तो इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर लिए हैं ये bread. तो ये मैंने वाइट bread ली है, आप चाहें तो ब्राउन bread का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें देखिए ये जो ऊपर का हार्ड वाला पार्ट रहता है ये बच्चे अक्सर खाना पसंद नहीं करते हैं, और ये नीचे का वाली bread भी थोड़ी हार्ड सी रहती है, तो इसको हम जनरली खाना पसंद नहीं करते हैं, हटा देते हैं। लेकिन आज इस bread crumbs की वीडियो में हम इन सबको यूज़ करेंगे और बिल्कुल भी किसी चीज़ को वेस्ट नहीं करेंगे। तो हमें सबसे पहले क्या करना है कि इनके हम ऐसे बड़े-बड़े टुकड़े कर लेंगे। Bread अगर आपके पास बहुत दिन की, दो तीन दिन की भी पड़ी है तो भी आप उस bread को फेंके नहीं, इस तरह से ब्रेड क्रम का यूज़ कर सकते हैं। तो इनको हम सबसे पहले मिक्सर के बड़े वाले जार में डालेंगे। आपने जितने बनाने हैं उस हिसाब से डालिए और इनको हम एक बार पीस लेंगे। तो सारे bread crumbs इसी तरह से हम बना करके तैयार करेंगे। तो इसको हम डाल करके और पीस लेते हैं। तो यहाँ पर हमने bread को पीस लिया है। ये देखिए इतनी bread में इतनी ये bread पीस के रेडी हुई है। तो अब हमें क्या करना है, इसमें बहुत मॉइस्चर रहता है bread पीसने के बाद भी और वैसे भी थोड़ी गीली गीली सी रहती है। तो अब हमको इनको रोस्ट करना है बिल्कुल मार्केट जैसा ब्रेड क्रम बनाने के लिए। यहाँ पर मैंने एक थोड़ा भारी तले की कढ़ाई चढ़ा ली है, आप कोई भी पैन या कढ़ाई ले सकते हैं। ये जब थोड़ा गर्म हो जाए, ठंडे में बिल्कुल नहीं डालना है, ठंडा होने के बाद डालेंगे तो वो गर्म होगा तो चिपक जाता है। थोड़ा गर्म होने के बाद हमने जो bread पीस करके रखी है इसको हम इसमें डालेंगे। और स्टार्टिंग में तो आपको लगेगा कि ये थोड़ी चिपक रही है, लेकिन इसको थोड़ा कंटिन्यूसली चलाते हुए बर्तन अपना गर्म होने के बाद ही उसमें जो हमने bread पीसी है उसको डालें और अच्छे से होल्ड करके कंटिन्यूसली हम जब पाँच मिनट तक इसको चलाएंगे तो आप देखेंगे कि धीरे-धीरे ये पैन को छोड़ने लगा है। हम जब थोड़ी बहुत जो चिपक रही है इसको हम इस तरह से छुड़ाते हुए और इसको हम लगातार चलाएंगे। और यहाँ पर गैस का फ्लेम जब बर्तन अच्छे से गर्म हो जाए तो गैस का फ्लेम मीडियम कर लीजिए, हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी इसको ना सेकें। मीडियम टू लो फ्लेम पर इसको हमें कम से कम पाँच से दस मिनट तक इसी तरह से कंटिन्यूसली चलाते हुए सेकना है। जब bread सेक करके रेडी होने लगेगी, ये bread crumbs रेडी होने लगेंगे तो आपको खुद ही लगेगा कि हाँ ये बहुत हल्का हो गया है और बिल्कुल इसने पैन छोड़ दिया है। तो कभी भी अगर मार्केट से bread crumbs ना मिलें, कोई रेसिपी अचानक बनानी है और आपको bread crumbs नहीं है, तो bread तो अक्सर पड़ी ही रहती है, तो इस तरह से हम bread crumbs बना करके रेडी कर सकते हैं। और कई बार हम किसी रेसिपी में bread यूज़ करते हैं, उसके एजिस हम फेंक देते हैं, आप उन एजिस को भी पीस करके इसी तरह से ब्रेड क्रम बना करके और किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के कम से कम एक महीना तक इसको हम रख सकते हैं और किसी भी रेसिपी में हम यूज़ कर सकते हैं। तो इसलिए कभी भी ब्रेड को फेंके नहीं, अगर कोई नहीं खा रहा है, दो तीन दिन पुरानी हो गई है तो इस तरह से उसको मिक्सर में थोड़ा सा पीस के और सेक करके आप रख लीजिए। किसी भी कटलेट में, किसी भी किसी भी रेसिपी में आप उनको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इनको सेक लिया है और प्लेट में निकाल दिया है ठंडा होने के लिए। तो ये देखिए इस तरह से हम मलेंगे तो बिल्कुल ये क्रंची हमको समझ में आता है। तो इसको बिल्कुल मार्केट जैसा लुक देने के लिए मैं इसको एक बार फिर से मिक्सर जार में डाल करके और थोड़ा सा पीस लेंगे, सिर्फ एक बार। ये देखिए हमने सिर्फ एक बार इसको पल्स पे चलाया है और बिल्कुल मार्केट के जैसी वही कलर, वही टेक्सचर और ये सिक करके और बन करके तैयार हो गया। देखिए जब हमने ब्रेड पीसी थी तो कितना प्लेट भरा हुआ था, लेकिन बनने के बाद देखिए ये bread crumbs हमारे कितने अच्छे लग रहे हैं। तो आई होप आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, यूज़फुल लगी होगी। तो प्लीज़ मेरी वीडियो के नीचे like का बटन ज़रूर क्लिक करें, मेरे चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। और बहुत ही जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टेस्ट के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।